अस्सलाम वालेकुम मैं Tajamul sir. इस वीडियो में हम असाइनमेंट 7.2 का क्वेश्चन नंबर सेकंड सॉल्व करेंगे। इस क्वेश्चन में आपको एक ट्रायंगल दिया गया है, ट्रायंगल ए बी सी, जिसमें आपको एंगल ए 50 डिग्रीज के बराबर दिया गया है और एंगल बी 55 डिग्रीज के बराबर दिया गया है। आपने एंगल ए सी एक्स और एंगल ए सी बी के वैल्यूज़ निकालने हैं। चलिए हम इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व करेंगे। अगर आप देखोगे एंगल ए सी एक्स ये एक एक्सटीरियर एंगल है और ये किसके बराबर होता है, जो इसके अपोजिट में दो इंटीरियर एंगल्स का सम होता है ना, उसी के बराबर, ठीक है। That is angle A C X किसके बराबर होगा, angle A plus angle B, that is angle A C X किसके बराबर होगा, 50 प्लस 55, ये किसके बराबर आएगा आपका वैल्यू 105 डिग्रीज के बराबर। सो एंगल ए सी एक्स ये एक्सटीरियर एंगल है ना, इसका वैल्यू क्या आएगा 105 डिग्रीज। अब हमें निकालना है ये एंगल ए सी बी, ये वाला एंगल, ठीक है। सो इसके लिए आपको क्या करना है, अगर आप देखोगे एंगल ए सी एक्स और एंगल ए सी बी ये एक लीनियर पेयर बना रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या है, जो एंगल्स हैं ना इनका सम क्या होगा 180 डिग्रीज के बराबर। That is angle A C X plus angle A C B is equal to 180 degrees, ठीक है। एंगल ए सी एक्स तो पता ही है हमें कितना आया वो 105 degrees plus angle A C B, इसका वैल्यू निकालना है is equal to 180 degrees. Angle A C B किसके बराबर आएगा 180 डिग्रीज अपनी जगह, इसको लीजिए राइट साइड की ओर, ये बनेगा माइनस वन हंड्रेड फाइव। ये आपका आएगा angle A C B 180 degree minus 105 degrees. Therefore angle A C B किसके बराबर आएगा, जब आप इन दो को सब्ट्रैक्ट करोगे ना तो वैल्यू आपका आएगा 75 डिग्रीज। ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर सेकंड।